Welcome friends, हमारे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस video में हम बात करेंगे जुलाई मंथ के TOP 10 Shares के बारे में, जो अच्छे डिविडेंड देते हैं, अच्छा रिटर्न्स देते हैं, अच्छी मार्केट कैप है और अच्छे खासे परफॉर्मेंस आपको इन शेयरों में देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं, सबसे पहला शेयर है PTL। काफ़ी अच्छा शेयर है, काफ़ी अच्छी इसके डायरेक्टिव्स हैं और काफ़ी अच्छे इसके वॉल्यूम्स हैं। इसकी लिस्टिंग NSE और BSE दोनों के अंदर हुई, काफ़ी अच्छी है और इसकी मार्केट कैप काफ़ी अच्छी है और प्राइस भी अधिक बढ़ने के चांसेस हो जाएंगे, क्योंकि ये जो कंपनी है टायर सेक्टर की काफ़ी अच्छी कंपनी है। 12 कंपनी में से 8वां रैंक इस कंपनी का आता है। और मार्केट कैप की बात करते हैं, बहुत अच्छी मार्केट कैप है इस शेयर की, 347 करोड़, काफ़ी अच्छी है। कुल मिला के देखा जाए अच्छा डिविडेंड और अच्छे रिटर्न्स इस शेयर में आपको देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं दूसरे शेयर के बारे में। दूसरा शेयर आपको पता ही होगा, JSW steel. ये स्टील सेक्टर का बहुत अच्छा शेयर है। इसकी भी लिस्टिंग NSE और BSE दोनों के अंदर ही है और इसके भी ग्रोथ आने वाले समय में अच्छे खासे आपको देखने को मिल जाएंगे। इसका जो रैंक है काफ़ी अच्छा रैंक है, ये लार्जेस्ट कंपनी है आयरन और स्टील सेक्टर की। और बात करते हैं इसकी मार्केट कैप की, मार्केट कैप भी कहीं अच्छी है, 1,63,356 करोड़ है, काफ़ी अच्छी है और आने वाले जून 2021 में अच्छा खासा परफॉर्मेंस इस शेयर में आपको देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं दूसरे शेयर के बारे में, तीसरे शेयर के बारे में, उसका नाम है पोनी। ये काफ़ी अच्छे है और काफ़ी अच्छे इसके डायरेक्शन है और इसकी जो लिस्टिंग NSE और BSE दोनों के हुई है। पोनी शुगर्स काफ़ी अच्छी है और इसकी जो बात करते हैं इसकी एवरेज की, 39 india के अंदर कंपनी है, उसमें 20वां रैंक है और इसकी जो मार्केट कैप है कहीं अच्छी है, 193 करोड़ है और शुगर ये कंपनी बनाती है। अब बात करते हैं चौथे नंबर के शेयर के बारे में। ये जो शेयर है काफ़ी अच्छा शेयर है, अल्ट्रा मारिन, काफ़ी अच्छा है। इस शेयर की जो लिस्टिंग है BSE के अंदर हुई है और काफ़ी अच्छे इसके ग्रोथ आपको देखने के आने वाले समय में मिल जाएंगे। ये जो शेयर है डाइस और पिगमेंट सेक्टर का बहुत अच्छा शेयर है। india के अंदर टोटल 26 कंपनी है और 7वां इसका रैंक है। कुल मिला के देखा जाए तो इसकी जो मार्केट कैप है काफ़ी कहीं अच्छी 986 करोड़। आने वाले समय में अच्छा परफॉर्मेंस इसमें देखने को मिल जाएगा। आप देखते हैं 52 वीक में इसका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा है। अब बात करते हैं पाँचवें नंबर के शेयर के बारे में। पाँचवां नंबर का शेयर भी बहुत अच्छा शेयर है। शेयर का नाम है स्मृति ऑर्गेनिक काफ़ी अच्छा है और इसकी भी लिस्टिंग BSE के अंदर हुई है। कुल मिला के देखा जाए इसके रिटर्न्स 52 वीक के बहुत अच्छे हैं, 35 रुपये से बढ़कर 325 रुपये तक ये शेयर आ चुका है। मतलब इसके जो परफॉर्मेंस है कहीं अच्छे हैं। 165 जो कंपनी फार्मा सेक्टर की उसमें इसका रैंक 74 है। अब बात करते हैं इसकी मार्केट कैप। मार्केट कैप भी अच्छी है, 355 करोड़ है और ये सबसे बढ़िया डिविडेंड देता है, सबसे अच्छे रिटर्न्स हैं, 781% एक साल में इसने दिए हैं। काफ़ी अच्छा शेयर्स है। अब बात करते हैं छठे नंबर की शेयर की। ये जो शेयर है इंजन सेक्टर, इंजन बनाता है और काफ़ी अच्छा है। शेयर का नाम है स्वराज इंजीनियरिंग। काफ़ी अच्छा शेयर है और काफ़ी अच्छे इसके डायरेक्टिव से, काफ़ी अच्छे वॉल्यूम से 52 वीक की परफॉर्मेंस करते हैं। तो 52 वीक देखिए 1268 रुपये से 1750 तक पहुंच चुका है। ये india में काफ़ी अच्छी कंपनी है, स्मॉलेस्ट डीजल इंजन बनाती है और इसकी जो फाइनेंशियल ट्रेड पॉजिटिव है और इसके रिटर्न्स भी काफ़ी अच्छे हैं और इसकी जो मार्केट कैप है 2115 करोड़ है। काफ़ी अच्छी कंपनी है इंजन सेक्टर के अंदर। अब बात करते हैं सातवें नंबर का शेयर। ये भी आपको पता ही होगा कि ये सुंदरम फाइनेंस, ये फाइनेंस NBFC sector का बहुत अच्छा शेयर्स है और इसके भी काफ़ी अच्छे डायरेक्टिव्स हैं, काफ़ी अच्छे वॉल्यूम्स हैं और काफ़ी अच्छे इसके रिटर्न्स आपको देखने को मिल जाएंगे। 1196 रुपये से 2673 रुपये तक पहुंच चुका है, क्योंकि आने वाले समय में NBFC finance sector में बहुत अच्छा काम होने वाला है, जिसकी वजह से इस शेयर में ग्रोथ आपको देखने को मिल जाएगी। इसका जो रैंक है 15वां रैंक है, 545 कंपनी है india के अंदर टोटल्स और इसकी मार्केट कैप आप देख सकते हैं 29,683 करोड़, मतलब काफ़ी अच्छी है और काफ़ी अच्छे से डिविडेंड है और रिटर्न्स भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे इसके रिटर्न्स हैं। अब बात करते हैं आठवें नंबर के शेयर्स। ये भी शेयर काफ़ी अच्छा शेयर्स है और काफ़ी अच्छे इसके डायरेक्टिव्स भी हैं। शेयर का नाम है माइंड ट्री। ये जो शेयर है NSE और BSE दोनों के अंदर ही लिस्टेड है और इसकी जो ग्रोथ है आप देख सकते हैं बहुत अच्छी है। IT software sector का बहुत अच्छा है, 167 कंपनीज हैं और इसमें रैंक 8वां रैंक पर काफ़ी अच्छी है और इसकी मार्केट कैप देख सकते हैं 40,962 करोड़ है और इसके रिटर्न्स एक साल के आप 172% तक हैं, काफ़ी अच्छे हैं। और आप देख सकते हैं 52 वीक का परफॉर्मेंस 898 रुपये से बढ़कर 2480 रुपये तक पहुंच चुका है। आने वाले समय में जो IT software की जो सेक्टर की है अच्छा खासा काम होगा, जिसकी वजह से इस शेयर में अधिक इजाफा होने के चांस हो जाएंगे। अब बात करते हैं 9वें नंबर के शेयर्स। ये भी काफ़ी अच्छा शेयर्स है, आपको नाम तो पता ही होगा, बजाज ऑटो, इसकी भी लिस्टिंग है, काफ़ी अच्छी है, NSE और BSE के अंदर है और इसके भी डिविडेंड और रिटर्न्स और मार्जिन्स काफ़ी अच्छे हैं। और 52 का परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं, 2659 रुपये से 4221 रुपये तक पहुंच चुका है और काफ़ी अच्छा है क्योंकि ऑटो सेक्टर में अच्छा खासा काम होगा, उसके बाद इस शेयर के जो दाम है काफ़ी अधिक हो जाएंगे। लार्जेस्ट कंपनी है ऑटो 2 and 3 wheeler sector की, काफ़ी अच्छी कंपनी है और मार्केट कैप आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है, 1,21,446 करोड़ है, काफ़ी अच्छी है और ये काफ़ी अच्छी कंपनी है और ये टू व्हीलर वगैरह बनाती है। अब बात करते हैं 10वें नंबर का शेयर्स, ये भी काफ़ी अच्छा शेयर्स है, ये लास्ट और अंतिम शेयर्स है, ये लार्सन एंड टर्बो, काफ़ी है, इसे LT भी बोल सकते हैं। इसकी भी लिस्टिंग NSE और BSE दोनों के अंदर हुई, काफ़ी अच्छी है और इसके आप डिवाइडेड रिटर्न्स आप देख सकते हैं, 843 रुपये से 1499 तक ये शेयर पहुंच चुका है। अब बात करते हैं इसके फंडामेंटल्स का। इसका जो फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है क्योंकि india की सबसे बड़ी कैपिटल गुड सेक्टर की कंपनी है और फाइनेंशियल ट्रेंड फिलहाल पॉजिटिव हो और आने वाले समय में अच्छा खासा योगदान आपको इस शेयर में भी देखने को मिल जाएगा। रिटर्न से 65.21% है, काफ़ी अच्छी है और मार्केट कैप आप देख सकते हैं बहुत अच्छी है, 2,09,125 करोड़ है, काफ़ी अच्छी है। कुल मिला के देखा जाए अच्छा खासा शेयर है। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो video को लाइक कीजिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले दमदार शेयरों को video आप देख पाएँ। हमारा चैनल देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।